सो हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का एक नए वीडियो में। तो चलिए जान लेते हैं आज का कोरोना का पूरा अपडेट, कहां पर क्या पाबंदी लग सकती है, कहां पर क्या नियम जारी किया गया है। आपको बता दें मध्य प्रदेश हो या यूपी हो या फिर बिहार हो, राजस्थान में भी लगातार कोरोना के केसेस बढ़ते जा रहे हैं। दिल्ली में भी केस बढ़ गया है, आज चार हजार के ऊपर केस आया हुआ है। और अभी तक आपको बता दें कि किन राज्यों में कौन कौन से नियम जारी कर दिए गए हैं, इसके बारे में जानेंगे। वहीं पर एक सर्वे भी हुआ है जहां पर छिहत्तर परसेंट लोग नहीं करा रहे कोरोना का टेस्ट। एक्सपर्ट से समझिए कितना घातक है ये पूरा वायरस। देश में तेजी से बढ़ रहे हैं कोरोना के मामले और बीते चौबीस घंटे में साढ़े चार हजार केस सामने आए हैं। आपको बता दें इससे चार दिन पहले अठारह सौ केस सामने आया था और चार दिन बाद ये साढ़े चार हजार के केस के पार है, यानी आने वाले अगले चार दिनों में ये नौ हजार के पास हो जाएगा केस। देश में कोरोना संक्रमण के मामले में तेजी से बढ़ता जा रहा है। दिल्ली, मुंबई समेत कई बड़े शहरों में कोरोना तेजी से फैल रहा है। देश में बीते चौबीस घंटे में चार हजार चार सौ पैंतीस नए मरीज सामने आए हैं। राजधानी दिल्ली, मुंबई, बेंगलुरु समेत कई बड़े शहरों में कोरोना के मामले तेजी से बढ़ रहे हैं। महाराष्ट्र में कोविड के मामलों की संख्या एक सौ छियासी फीसदी की उछाल देखी गई है, जो कि बेहद चिंताजनक है। इसके अलावा महाराष्ट्र में मंगलवार को सात सौ ग्यारह नए मामले सामने आए थे। फिलहाल आपको बता दें पंद्रह लोगों की मौत हुई है। इससे पहले कल के दिन में ग्यारह लोगों की मौत कोरोना की वजह से हुई थी। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत और पूर्व सीएम वसुंधरा राजे सिंधिया कोरोना संक्रमित हो गए हैं। दोनों ने ही ट्वीट करके इसकी जानकारी दी है। आपको बता दें दिल्ली में पॉजिटिविटी रेट जो है वो साढ़े पंद्रह फीसदी के ऊपर पहुंच गया है। वहीं छत्तीसगढ़ में भी कोरोना बढ़ गया है। गर्ल्स हॉस्टल में कोरोना विस्फोट से हड़कंप मचा है। छत्तीसगढ़ में एक गर्ल्स हॉस्टल में कोरोना विस्फोट हुआ है। उन्नीस लोग संक्रमित पाए गए हैं, जिसमें से ग्यारह छात्राएं कोविड पॉजिटिव निकली हैं। वहीं यूपी के कृषि मंत्री सूर्य प्रताप शाही को भी कोरोना हुआ है। लखनऊ में कुल पंद्रह केस सामने आए हुए हैं। आपको बता दें यूपी में कोरोना का प्रकोप कम नहीं हो रहा। राजधानी लखनऊ में पंद्रह लोग संक्रमित पाए गए थे और आज केस लगभग तीन परसेंट से ज्यादा बढ़ गया है। वहीं बिहार में कोरोना के खतरनाक वेरिएंट की दस्तक के बाद अब मास्क के बिना एंट्री पर रोक शुरू हो गया है। दरअसल दोस्तों बिहार में क्या नियम जारी हुआ इसे आप जान लीजिए। तेजी से फैलता है कोरोना का ये वेरिएंट, आप यहाँ पे देख सकते हैं। X B B one dot one six Omicron का ये सब वेरिएंट है। पटना में पिछले दस जिलों में छियालीस नए मरीज मिल चुके हैं। चौबीस घंटे के अंदर सात नए मरीज मिले हैं। लगातार केसेस बढ़ते जा रहे हैं। कोई भी जिला, कोई भी राज्य बाकी नहीं है जहां पर कोरोना के केसेस नहीं बढ़ रहे हों। आपको बता दें हिमाचल सरकार ने भी इसके लिए अलर्ट जारी किया है। वहीं हरियाणा में कोरोना पॉजिटिव महिला की मौत हो गई है। जान बचाने के लिए टिप्स भी जारी किए जा रहे हैं। आपको बता दें चौबीस घंटे में एक सौ तिरानवे नए संक्रमित मिले हैं। यमुनानगर में कोरोना संक्रमित पचास वर्षीय महिला की मौत हो गई है। वहीं पर हरियाणा सरकार ने नियम जारी किया है, सौ लोगों के बीच में या फिर कोई भी फंक्शन वगैरह हो रहा है वहां पे मास्क लगाना अनिवार्य है। तो ये कुछ अपडेट था। आने वाले समय में गाइडलाइन भी जारी हो सकती है, सरकार की तरफ से नियम भी जारी हो सकता है, क्योंकि लगातार केसेस बढ़ते जा रहे हैं। दिल्ली, महाराष्ट्र में लगभग हजार हजार केस आ रहा है। चौबीस घंटे में बारह सौ बत्तीस नए मामले आए हैं, पांच लोगों की मौत हुई है। तो ये पूरा अपडेट था। मिलते हैं नए अपडेट में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।